तो लोग सोचते होंगे कि एजूकेशन में किस प्लानिंग की जरूत पड़ती है तो बहुत कई चीजों की हमें डिस्टेंस, एक्सेसिबिलिटी, रिसोर्सेज, किस तरीके से कहां हम पहुचा सकते हैं इजली, कहां हमारे पास किस तरीके के रास्ते हैं, डेमोग्राफी, ये एक एजूकेशन ओफिसर, खासकर उत्राखन जैसे स्टेट में तो उसको विल्कुल पैदल चलने का उसका बहुत जजबा होना चाहिए, और चॉइन करते ही, सबसे पहला टास्क ये है कि अपने ब्लोग के हर एक स्कूल तक हो आए, ताकि एक फिर फ्यूचर में बहुत सार कर सकते हों, तो ये सबसे पहला टास्क एजूकेशन ओफिसर का, खासकर ऐसी जगह या किसी भी जगह होना चाहिए,